हेलो स्टूडेंट्स, इस video में हम लोग CG board class tenth English के यूनिट सेकेंड Humour का reading A The Never-Never Nest इसके स्टोरी को पढ़ेंगे। जो यूनिट सेकेंड है, ऐसे इसका नेम ही दिख रहा है आपको Humour, तो इसमें जितने भी आपको रीडिंग्स दिख रहे हैं वो सारे रीडिंग्स में आपको ह्यूमरस स्टोरीज ही मिलेंगी। दैट मीन्स ऐसे स्टोरीज जिससे ऑब्वियसली आप जो हैं वो लाफ करने लगे, आपको हंसी आ जाए, इस तरीके की स्टोरीज। तो फर्स्ट दिया है reading A The Never-Never Nest. अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि इसमें जो कैरेक्टर्स हैं वो है जैक, उसकी वाइफ जिल और उसकी एक आंट है जेन, और उसके अलावा इस सीन में उसकी एक नर्स भी है। तो ये सारे जो कैरेक्टर्स हैं इसके अराउंड ही ये पूरी स्टोरी जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। बीच में और स्मॉल स्मॉल कैरेक्टर्स एक दो मेंशनड है, लेकिन उनका कोई रोल नहीं है यहाँ पे। जो एग्जैक्ट कॉन्वर्जेशन वगैरह जो भी चल रहा है वो सब जैक, जिल और उनकी आंट जेन के बीच में है। तो जैक और जिल जो है वो एक विला में रहते हैं जो कि न्यू हैमस्टेड में है। इनका जो विला है वहाँ पे इनको विज़िट करने आती है इनकी आंट जेन। तो जिल जो है वो इनको अपना विला दिखाती है। तो जब वो अपना विला दिखा रही है वहाँ पे तो आंट जेन जो है वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो जाती है उनके सारे हाउस होल्ड आर्टिकल्स को देख करके। जैक उनको अपने हाउस होल्ड आर्टिकल्स भी दिखाता है तो वो बहुत ज़्यादा वहाँ पे इम्प्रेस हो जाती है उनके हाउस से भी और हाउस होल्ड आर्टिकल्स पे भी। तो उनके अकॉर्डिंग फिर वो जैक उनसे अपना उनका ओपिनियन पूछता है कि उनको कैसा लगा। तो वो बोलती है वंडरफुल, जो फर्नीचर है, कार है, पियानो है, रेफ्रिजरेटर है, रेडियो है, सब कुछ वंडरफुल है। तो जैक जो है वो अपनी वहाँ पे उसकी जो आंट है वो उसको थैंक्स बोलता है कि ये सब कुछ जस्ट आपके वजह से ही है। तो उसकी जो आंट है वो यहाँ पे वरीड हो जाती है एकदम। अब वो वरीड क्यों है यहाँ पे, तो उनके वरी होने का रीज़न वो उनसे पूछता है कि आप क्यों हो, तो वो बोलती है कि वो जो चेक उनको वेडिंग प्रेजेंट के फॉर्म में दी थी वो टू थाउजेंड पाउंड्स का था या टू हंड्रेड पाउंड्स का, क्योंकि वो तो सोची थी कि वो उनको टू हंड्रेड पाउंड्स दी है, लेकिन टू हंड्रेड पाउंड्स में इतना सब कुछ तो नहीं आ सकता, तो क्या उनको वो गलती से टू थाउजेंड पाउंड्स का चेक दे दी। तो उसके बाद में जैक उनको बोलता है कि आप ऐसा क्यों सोच रही हो। तो उसके बाद उसकी आंट बोलती है क्योंकि ये बहुत लवली हाउस है तो उसके लिए तो तुमको बहुत ज़्यादा रेंट देना पड़ता होगा, तो कैसे उन सब चीज़ों को तुम मैनेज करते हो। तो इस पे जैक का आंसर आता है कि नहीं, मैं तो रेंट देता ही नहीं हूँ, क्योंकि ये जो हाउस है वो मेरा है। अब उसकी आंट यहाँ पे एकदम ज़्यादा शॉक्ड हो जाती है कि ये पूरा हाउस उसका कैसे हो सकता है। तो फिर जैक बताता है कि कितना अनइकोनॉमिक होगा कि मैं रेंट दे करके रहूँ, ईयर्स बाय ईयर्स मैं रेंट देता रहूँगा तो वो मेरे लिए तो लॉस ही है। तो जब मैं ओनर बन सकता हूँ तो टेनेंट बनकर क्यों रहूँ। और उसके बाद फिर आंट जेन जो है वो बहुत ज़्यादा सोचने लग जाती है कि इतना पैसा कैसे आएगा इतना इंस्टॉलमेंट पे करने के लिए। तो उसके बाद में फिर जिल उसको बताती है, उनको बताती है कि उन जो जैक का सैलरी है वो राइज़ हो गया है कितना, तो अबाउट फाइव शिलिंग्स। अब यहाँ पे शिलिंग्स, पाउंड्स ये सारा उनका करेंसी है, जैसे हम लोग यूज़ करते हैं इंडियन रुपीज़, पैसे वगैरह, तो वैसे ही है। अब जैक जो है वो बोलता है कि हाँ फाइव शिलिंग्स पहले इंक्रीज़ हुआ था एंड क्रिसमस में अराउंड टेन शिलिंग्स वो फिर से इंक्रीज़ हो जाएगा।
उसके बाद फिर आंट जेन बोलती है कि जो तुम्हारा कार है, क्या वो भी तुम्हारा अपना है या फिर वो मतलब वो भी तुम परचेज़ किए हो कि इंस्टॉलमेंट्स पे है? तो वो बोलता है, येस, वो मेरा खुद का ही है। उसके बाद फिर बोलती है, पूरा तुम्हारा ही है? तो फिर वो बताते हैं, नहीं, पूरा मेरा नहीं है, वो इंस्टॉलमेंट्स पे ही है। उसके बाद उसके पास जो बाकी हाउस होल्ड आर्टिकल्स हैं लाइक पियानो, रेडियो, फर्नीचर, सबके बारे में वो वन बाय वन पूछती है एंड वो उनको बताता है कि सब कुछ जो है वो इंस्टॉलमेंट्स पे है। और यहाँ पे कोई एक कैरेक्टर मेंशन होता है मिस्टर सेज, तो शायद उनसे वो ये सारी चीज़ें को वो लिया है। अब यहाँ पे उनकी आंट उनसे पूछती है कि ओवरऑल वो कितना कॉस्ट पड़ता है उनको पूरे इंस्टॉलमेंट्स का, सारी चीज़ों का इंस्टॉलमेंट जो है वो मिला करके। तो फिर जैक बताता है seven pounds eight shillings and eight pence, इतना उनका वहाँ पे लगता है ओवरऑल उनका कॉस्ट। तब फिर वो आंट जेन सरप्राइज़ हो जाती है एंड वरीड हो जाती है कि क्या तुम इतना पैसा अर्न कर लेते हो कि तुम इतना इंस्टॉलमेंट दे पाओ। तो वो बताता है कि नहीं, उसका अर्निंग है सिक्स पाउंड। तो वो बोलती है देन तुम कैसे मैनेज करते हो कि सिक्स पाउंड के अर्निंग के साथ में तुम seven pound eight shillings and eight pence का जो तुम्हारा ओवरऑल कॉस्ट आ रहा है इंस्टॉलमेंट का वो पे करो। तो फिर वो बताता है लोन लेकर के, the thrift and providence trust corporation है, उससे वो लोन लेता है। देन वो पूछती है कि तो फिर तुम ये लोन कैसे पे बैक करते हो? तो फिर वो बताता है इंस्टॉलमेंट्स पे, वेरी इजी। तो उसकी आंट जेन एकदम अपना मतलब जैसे उसका जो हैंड होता है वो अपने फोरहेड पे एकदम उसको क्लैप करती है एंड उसके बाद फिर बोलने लगती है कि इतना इजी इंस्टॉलमेंट, हर चीज़ इंस्टॉलमेंट में। तो जैक बोलता है क्या हो गया, कोई प्रॉब्लम है मतलब उन सब चीज़ों में? या फिर फिर वो उनको पूछता है कि would you like to lay down on the bed? तो वहाँ पे फिर उनका आंसर आता है नहीं, मैं इस घर पे और थोड़ी देर भी रुकना नहीं चाहती हूँ। जो पता नहीं मिस्टर सेज का है, मिस्टर मार्क्स का है, मिस्टर स्पेंसर का है, पता नहीं किसका है। मतलब ओवरऑल वो उनको इस तरीके से मतलब पूछ रही है कि हर एक चीज़ इंस्टॉलमेंट पे है, तुम्हारा बेड हो गया, फर्नीचर हो गया, जो भी चीज़ है वो सब कुछ इंस्टॉलमेंट पे ही है। देन उसके बाद फिर मैं कैसे बोल दूँ कि मैं किन चीज़ों के बेसिस पे मतलब यहाँ पे मैं रुकूँ। अब उनका बिल्कुल भी मन नहीं होता है वहाँ पे रुकने का। तब उसके बाद फिर क्या होता है, जैक बोलता है okay I must drop you to the station in my car. और वो बोलती है योर कार, कि वो भी तो तुम्हारा, क्योंकि इंस्टॉलमेंट्स पे ही है, कुछ भी तुमको कुछ भी चीज़ों को तुम खुद ओन नहीं करते हो। तो उसके बाद फिर आंट जेन जो है वो थोड़ा मतलब क्योंकि यहाँ पे उनके टोन में रूडनेस दिखाई दे रहा है तो वो फिर उनको सॉरी भी बोलती है रूड होने के लिए। लेकिन ओवरऑल उनका यहाँ पे ये है कि वो वरीड होती है उनके लिए कि वो इतने सारे इंस्टॉलमेंट्स को कैसे पे करते हैं। उनका हमेशा से लाइफ में एक ही चीज़ रहा है कि कोई भी चीज़ इंस्टॉलमेंट पे नहीं लेना है, सब कुछ कैश पे रहेगा। तो फिर वो इन सारे इंस्टॉलमेंट्स के नाम से बहुत ज़्यादा ही वहाँ पे वरीड हो जाती है। उसके बाद वो अपना बैग ओपन करती हैं एंड उसमें से एक चेक निकाल करके जिल को दे देती है। जिल को काफ़ी ऑकवर्ड फील होता है, लेकिन वो उस चेक को ले लेती है उनसे और उनको थैंक्स भी बोलती है। उसके बाद जो आंट जेन है वो हाउस लीव कर देती है और जैक जो है उनको सी ऑफ करने जाता है। जब जैक वहाँ पे था तब तक जिल क्या करती है, गुड बाय करती है आंट को और जल्दी से वो चेक अपनी नर्स को दे देती है और नर्स जो उसका बेबी पकड़े रहती है उस बेबी को वो ले लेती है उससे एंड वो चेक लेकर के जल्दी से वहाँ से चले जाती है। और जिल उन उसको बोली रहती है कि जा कर के उसको डिपॉजिट करके आ जाना। अब जैसे ही वो नर्स वहाँ से चले जाती है और जैक जो है अपनी आंट को सी ऑफ करके हाउस में वापस एंटर करता है तो जिल से पूछता है कि वो चेक कितने का है, तो वो बताती है टेन पाउंड्स। तो फिर वो सोचता है कि वाओ, अब इतने में मेरे कार का जो टोटल टू मंथ्स का इंस्टॉलमेंट है वो ईजिली पे हो जाएगा। तो जिल बोलती है आई एम अफ्रेड शायद ये चीज़ नहीं हो पाएगा। तो जैक पूछता है क्यों नहीं हो पाएगा? तो फिर जिल उसको बताती है क्योंकि वो जो चेक था वो जस्ट अभी वो अपनी नर्स को दे दी है ताकि वो पोस्ट करके आए। तो जैक बोलता है ऑल राइट पोस्ट कर देगी तो तुम एक्चुअल में वो भेजी किसको हो? तो जिल बताती है डॉक्टर मार्टिन को। तो जैक बहुत ज़्यादा वहाँ पे नाराज़ हो जाते हैं कि तुमको ये सारे पैसे डॉक्टर मार्टिन को देने का क्या ही ज़रूरत था। तो फिर जिल बताती है कि बस ये लास्ट इंस्टॉलमेंट है, उसके बाद उनका जो बेबी है वो भी रियली उनका हो जाएगा। अब इससे सिंपली आपको क्या पता चलता है कि इस पूरे स्टोरी में उनके पास में जो भी चीज़ें हैं वो सब कुछ इंस्टॉलमेंट पे है, इवन उनका बेबी। तो ये ही ह्यूमरस पॉइंट था यहाँ पे इस lesson का, इस पूरे स्टोरी का। इसके ऑथर हैं सेड्रिक माउंट, जो कि English में के प्ले राइट्स लिखते हैं और इसके अलावा ये दूसरे लैंग्वेजेस लाइक फ्रेंच में भी स्टोरीज़ लिखते हैं। ये lesson में आपका अब ये एक्सप्लेनेशन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है अब इसके एक्सरसाइज क्वेश्चंस, तो ये हम लोग नेक्स्ट video में देखेंगे। I hope आपको ये lesson पूरा कम्प्लीटली समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट है तो वो आप comment में पूछ सकते हैं। अगर चैनल पे न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड हमसे कनेक्टेड रहना चाहते हैं तो हमारे Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching.